हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil study में। आज के इस वीडियो में हम लोग शानदार तरीका से भाग करना सीखेंगे शुरुआत से। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सके। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम नौ से इन सभी में भाग देंगे, नौ लाख छियासी हज़ार नौ सौ चौवन में। तो देखिए हम किस प्रकार भाग करते हैं। तो इसमें दोस्तों सबसे पहली संख्या क्या है, नौ। तो यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों कि नौ से नौ में भाग लगेगा कि नहीं। तो नौ के पहाड़ा में नौ आता है, कितनी बार में, एक बार में। तो यहाँ पर हम सिंपल एक लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम नौ लिखेंगे क्योंकि नौ के पहाड़ा में एक बार में नौ आता है। नौ लिख दिया। अब हम यहाँ पर घटाएंगे, नौ में से नौ घटा देंगे तो कुछ नहीं बचेगा। अब देखिए इसके अगले वाली संख्या क्या है, आठ। तो इसे हम नीचे उतारेंगे। ये है भाग का कॉन्सेप्ट। हम यहाँ पर आठ को नीचे उतारेंगे। अब हम नौ से आठ में भाग लगाएंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, नौ से आठ में भाग लगेगा नहीं लगेगा, क्योंकि आठ नौ से छोटा है। तो इस कंडीशन में क्या करेंगे कि यहाँ पर हम एक जीरो लगा देंगे। तो जैसे यहाँ पर हम जीरो लगाएंगे तो यहाँ पर आठ के बाद जो संख्या है ना छः, इससे नीचे उतारेंगे। जैसे यहाँ पर हम एक जीरो लगाएंगे तो हम एक संख्या और उतार सकते हैं ऊपर से नीचे। अब देखिए यहाँ पर छियासी हो गया, जो कि नौ से बड़ा है तो भाग लग जाएगा। तो यहाँ पर हम नौ का पहाड़ा पढ़ेंगे और देखेंगे छियासी आता है कि नहीं, या इससे कम लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। तो नौ नौ में इक्यासी होता है, नौ बार में इक्यासी आता है। तो यहाँ पर लिखेंगे नौ और यहाँ पर लिखेंगे इक्यासी। अब हम घटा देंगे, छः में से एक घटाएंगे पाँच होगा, आठ में से आठ घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। अब देखिए छः के बाद वाली संख्या क्या है, नौ। तो अब इसे हम नीचे उतारेंगे। अब देखिए कितना हो गया, उनसठ। तो नौ से बड़ा है, भाग लग जाएगा। कितनी बार में लगेगा, नौ के पहाड़ा में उनसठ नहीं आता है, लेकिन इससे छोटा आता है चौवन। कितनी बार में, छः बार में। नौ छक्के चौवन होता है।
तो यहाँ पर लिखेंगे चौवन। अब घटा देंगे, जैसी भाग करेंगे तो हम घटा देंगे। नौ में से चार घटाएंगे पाँच बाकी होगा, पाँच में से पाँच घटा देंगे तो कुछ नहीं बचेगा। अब देखिए नौ के बाद कौन सी संख्या है, पाँच, तो अब नीचे नीचे उतारेंगे तो कितना होगा, पचपन होगा, जो कि नौ से बड़ा है तो भाग लग जाएगा। नौ के पहाड़ा में पचपन नहीं आता है, चौवन आता है और तिरसठ आता है, तो सात बार में ज़्यादा हो जाएगा। तो हम नौ का पहाड़ा छः बार फिर से पढ़ेंगे तो नौ छक्के चौवन, तो यहाँ पर लिखेंगे अब चौवन। अब घटा देंगे, पाँच में से चार घटाएंगे एक बाकी होगा, पाँच में से पाँच घटा देंगे तो कुछ नहीं बचेगा। अब देखिए नेक्स्ट संख्या कौन है, चार, तो इसे अब नीचे उतार देंगे तो कितना होगा, चौदह। तो हम देखेंगे कि नौ के पहाड़ा में चौदह आता है कि नहीं, तो नौ दूनी अठारह, नौ एक नौ, दो बार में अठारह आ रहा है जो कि चौदह से बड़ा है, तो हम इससे कम लेंगे। ध्यान दीजिए, जब भी हम किसी संख्या से किसी में भाग देंगे तो उस संख्या का पहाड़ा उतनी बार पढ़ेंगे कि वही संख्या आना चाहिए या इससे छोटी संख्या आना चाहिए, इससे बड़ी संख्या हम कभी भी नहीं लेंगे। तो यहाँ नौ के पहाड़ा में चौदह से छोटा नौ आता है, कितनी बार में, एक बार में। चौदह पूरा पूरा नहीं आता है तो छोटा लेंगे तो एक बार में आएगा, नौ एक का नौ, तो यहाँ पर एक लिखेंगे और यहाँ पर नौ लिखेंगे। तो चौदह में से नौ घटाएंगे पाँच बाकी होगा और यहाँ पर कुछ बाकी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पाँच है यह है हमारा शेषफल, और यहाँ पर ये जो आया है एक लाख नौ हज़ार छः सौ इकसठ, ये है हमारा आंसर यानी भागफल। I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।